हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Comic Fan पर। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं नागराज का एक रोमांचक कॉमिक विशेषांक काल कराल का अंतिम भाग। नागराज? नागराज कौन? हम तो एक ही नागराज को जानते हैं, मध्य युग का सबसे सक्षम रक्षक नागराज। सक्षम की तो मैं नहीं जानता, पर रक्षक नागराज मैं जरूर हूँ। पर तुम तुम यहाँ? अब और कुछ मत पूछना, क्योंकि अब पूछना मुझे है। तुम यहाँ के रक्षक लगते हो। काल कराल से तुम्हारा क्या संबंध है? काल कराल तो मेरे गुरु हैं, उनसे मैं काल इच्छाधारी होने के गुर सीख रहा हूँ। क्या तुम भी काल इच्छाधारी सर्प हो? नहीं, मैं यहाँ तक कैसे पहुँचा यह मुझे भी नहीं पता, पर पहुँचा मैं सही समय पर हूँ। धुरा के इस चमचे के हाथों में मैं इन एनर्जी क्रिस्टल्स को पड़ने नहीं दूंगा। मैं भी तुम्हारी मदद। आहा, तुम अपने आप को संभालो, इसको मैं देखता हूँ। उफ, इन क्रिस्टल्स के चारों तरफ एक अजीबोगरीब शक्ति का पावर फील्ड है जो मुझे उड़ने से रोक रहा है। परंतु अगर ये ऊर्जा मुझे कमजोर कर रही है तो इस पर भी समान असर डालेगी। इसकी शक्तियां भी क्षीण होती दिख रही है, पर ज़्यादा नहीं। उफ, इस लड़ाई का नतीजा निकलने में समय लग सकता है। मुझे पहले पिंक पिंक क्रिस्टल्स की सुरक्षा का इंतजाम करना होगा और उसके बाद। आह, इनके स्पर्श का झटका तो एकदम अलग सा है, हाई वोल्ट बिजली के झटके से भी बुरा। उफ, ये क्या हुआ? अब कुछ ही पलों में ये नागराज के स्नायु तंत्र को या तो नष्ट कर देगा या अपने कब्जे में ले लेगा। मैं आ आ रहा हूँ नागराज, संभाले रखो अपने आप को। अब मैं भी अपनी शक्तियाँ वापस आती हुई महसूस कर रहा हूँ। मृत्युदूत, ये क्या है? अगर ये जीवित प्राणी है तो मेरे शरीर के अंदर घुसते ही इसके तंतु गल जाने चाहिए थे। ये शायद ये गल तो रहे हैं, पर साथ ही साथ बनते भी जा रहे हैं। पर मैं अपना नर्वस सिस्टम दोबारा नहीं बना सकता। अब तो मैं अपना हाथ तक नहीं हिला पा रहा हूँ। पर फिलहाल हाथ हिलाने की ज़रूरत है भी नहीं। मुझे सिर्फ एक पल की राहत चाहिए ताकि मैं असंतुलित होकर इस फैन पर गिर सकूं और उसके बाद इसके तंतु ऐंठकर अपने आप मेरे शरीर से बाहर निकल जाएंगे और मैं इसको असंतुलित कर दूंगा।
आह, मुझे इसके फटने का अंदाज़ा नहीं था। नागराज इस युद्ध को अगर समाप्त हुआ समझ रहा था तो अब उसके समाप्त होने का वक्त आ गया था। आह, तो ये इसकी चाल थी। दुश्मन को मरने से पहले मरा नहीं समझना चाहिए। अब तो आह, इसको शरीर से दूर रखने का कोई रास्ता भी नहीं सूझ रहा है। अब तू गया नागराज। सुना है ये भूतकाल से आया है, वहीं मर जाता। इतनी मेहनत करके मरने की क्या जरूरत थी। बस रुक जा। ये ये तुमने कैसे किया? इसी की गलती से कुल्हाड़ी पर पैर मार लिया था इसने। अगर ये अपने तंतुओं से मुझे कंट्रोल कर सकता था तो मैं भी इसके तंतुओं से इसे कंट्रोल कर सकता था। मैंने इसको तंतुओं के द्वारा हिप्नोटिक तरंगे भेजकर इसे वश में कर लिया और इसका पिंक क्रिस्टल्स ले जाने का सपना सपना ही रह गया। अरे क्रिस्टल्स कहाँ गए? यहाँ तो सिर्फ एक बचा है। मैं समझ गया, बहुत शातिर चाल चली है धुरा ने। हम इससे उलझे रहे और क्रिस्टल्स कोई और ले गया। पर कैसे? ये कोर तो मेरे सर्पों से ढका था। इनको जीते जी हटा पाना किसी महाशक्ति के ही वश की बात है। और वह एक क्रिस्टल क्यों छोड़ गया? अगर सारे क्रिस्टल्स उठाने की कोशिश करता तो पावर सप्लाई ही बंद हो जाती, चारों तरफ अंधेरा छा जाता और वह पकड़ा जाता। हम्म, लगता है धुरा हमसे एक कदम आगे चल रहा है। इसी कारण वह आज तक हमसे बचा हुआ है। पर अब उसको रोकना असंभव है। अब वह हमको धूल में मिला देने की ताकत रखता है। बस एक बात समझ में अभी भी नहीं आ रही है, और वह है धुरा की टाइमिंग। यही काम करना था तो वह बहुत पहले कर सकता था, इतना इंतजार क्यों किया उसने? शाबाश नागपासा, मुझे पता था कि तुम नागराज को हराने में सफल जरूर होगे। अब ये एनर्जी क्रिस्टल मुझे दे दो और मुझसे इस धरती पर राज करने की शक्ति ले लो। पिंक हीरो की शक्ति तो मेरे पास पहले से ही है। अब मुझे तुझसे सिर्फ एक चीज और चाहिए, तुम्हारा समय धारा में ले जाने वाला यंत्र। ऐसा करोगे तो कम से कम अपनी जिंदगी इस युग में ही सही काट लोगे। तू दोगले, आ अंधा है क्या? मेरा तो एक ही गला है। धुरा ने गलत जगह पर सही दाव चलाता, पर यहाँ तो खेल से पासा ही गायब था। व्हाट? ये घटना तो कानून व्यवस्था की धज्जियाँ उड़ा देगी। कुछ ही घंटों में पूरा विश्व अंधकार में डूब जाएगा और उसके बाद हजारों काल कराल और लाखों मृत्युदूत मिलकर भी स्थिति को संभाल नहीं पाएंगे। इससे पहले कि बिजली चली जाए, मैं अपना मैसेज पूरी दुनिया के लोगों को दे देना चाहता हूँ।
आज से मैं आप सबकी नई पावर सप्लाई एजेंसी हूँ। पावर का नया रेट आप तक पहुँचा दिया जाएगा। और हाँ, किसी देश को अगर आपत्ति हो तो उस देश को समतल करने में हम मदद भी कर सकते हैं। अब जो मेरे सामने घुटने नहीं टेकेगा वह खड़ा होने के काबिल ही नहीं रहेगा। उफ, अब तो बात हमारे हाथ से जा चुकी है। धुरा वापस आकर पूरी दुनिया को अपने कब्जे में ले चुका है। अब तो सिर्फ देश की सरकारें ही इससे निपट सकती है, या फिर काल कराल। पर काल कराल है कहाँ? कहीं इसका अर्थ ये तो नहीं है कि नहीं, ये संदेश धुरा का नहीं है। ये कई क्लिप्स को जोड़कर बनाया गया है। बीच-बीच में झटके साफ देखे जा सकते हैं। हमको इस संदेश को बनाने वाले तक पहुंचना है। ये समस्या तो और टेढ़ी हो गई। जरूर धुरा का कोई आदमी उसे डबल क्रॉस कर रहा है, पर सवाल यह है कि वह शख्स है कौन? शाबाश चेले, मैंने तेरी पावर को इस पावर ट्रांसफार्मर से लिंक कर दिया है। आह, अब तेरी पावर फिलहाल सिर्फ दस गुना बड़ी है, पर यह धुरा को पीटने के लिए पर्याप्त है। सही कहा गुरुदेव, मैं भी इसको मारना नहीं, सिर्फ इतना पीटना चाहता हूँ कि ये अपनी समय शक्ति देकर वापस भाग जाए। आह, मुझे समझ जाना चाहिए था कि तू मौका मिलते ही डबल क्रॉस करेगा। जो अपने भाई का नहीं हुआ वह भला मेरे कैसा होगा। मैं तेरी जान बख्श रहा हूँ और तू मुझे कोस रहा है। अब तो मैं तुझे डबल क्रॉस कर कर ही रहूँगा। ये उसी पिंक एनर्जी की तलवार है। अब इसी से मैं तुझ पर डबल क्रॉस बनाऊंगा और तुझ में इतनी ताकत नहीं है कि इसको रोक सके। बंदर के हाथ में चाकू दोगे तो अपनी नाक ही नाक ही काटेगा, जैसे पहले धुरा ने काटी और अब तू काट रहा है। एकदम सही समय पर आए हो कालकराल। तुमने हर बार मुझे मेरी मूर्खताओं की सजा दी है, इस बार भी दो, पर पहले दुनिया को तबाह होने से बचा लो। तुम अपनी समय धारा की शक्ति का प्रयोग करके इसको शक्ति हासिल करने से पहले ही रोक सकते हो। मैं समय शक्ति का प्रयोग कर नहीं पा रहा हूँ, शायद इसलिए क्योंकि जब हम भूतकाल में थे तो मैंने अपनी समय शक्ति बालक नागराज को देने की कोशिश की थी ताकि वह तुम्हारे चंगुल से छूटकर दूर जा सके।
पर ना तो शिशु नागराज कहीं जा पाया और ना ही मैं अपनी थोड़ी सी शक्ति को वापस बटोर कर यहाँ तक आ पाया हूँ। पर तुम अपनी समय शक्ति का प्रयोग क्यों नहीं करते? पता नहीं क्यों, लेकिन मैं अपने युग में मौजूद यंत्रों से संपर्क नहीं बना पा रहा हूँ। काल कराल और धुरा की यह अघोषित संधि भी उनके प्राणों को शरीर से दूर होने से बचा नहीं पा रही थी। हमारे पास वक्त बहुत कम है नागराज। बेहतर होगा कि हम घर में बैठकर नीति बनाने के बजाय सीधे धुरा के आदमियों पर धावा बोले और उस शख्स का पता लगाने की कोशिश करे जो पिंक एनर्जी क्रिस्टल्स का असली लुटेरा है। उसमें समय लगेगा मृत्युदूत, और चेतावनी के अनुसार हमारे पास सिर्फ आधे घंटे का समय है, जिसमें से पाँच मिनट हम खर्च चुके हैं। वैसे तुमको क्या लगता है, क्या काल कराल की मंगेतर का हत्यारा और एनर्जी क्रिस्टल का लुटेरा एक ही शख्स हो सकता है क्या? पर पर वह तो पक्का धुरा का ही काम था। काल कराल ने ऐसा तो नहीं कहा था। हो सकता है तुम ठीक कह रहे हो, इस नज़रिए से तो मैंने कभी सोचा ही नहीं। बस अगर तुम लोग इतना सोच सको कि वह कौन शख्स हो सकता है जिसे काल कराल के गुप्त रूप के बारे में भी पता हो, तो हमको भटकना नहीं पड़ेगा। कहीं वह शख्स तो अपराधी नहीं है। कौन? वह? ये ये तो मैं, ये क्या मजाक है? मजाक होता तो अच्छा था, पर यह सत्य है। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है। एक अल्प विकसित दिमाग और क्या सोच सकता है, पर एक विकसित दिमाग सिर्फ यही सोच सकता है। यह जानकर मुझे दुख हुआ। अब सिर्फ इतना बता दो कि वो एनर्जी क्रिस्टल्स कहाँ है, ताकि उसके बाद मैं तुमको यहाँ की पुलिस के हवाले कर सकूं। मुझे आश्चर्य हो रहा है कि ऐसा भला तुम सोच भी कैसे सकते हो। मैंने ऐसा कुछ भी नहीं। बस तुम पर शक तो मुझे काल कराल की मंगेतर की हत्या का मामला जानने के बाद ही हो गया था, क्योंकि सिर्फ तुम उसके गुप्त रूप के विषय में जानते थे। परंतु पिंक क्रिस्टल चोरी हो गए हैं, ये भी सिर्फ मैं, तुम और चंद गार्ड ही जानते थे। धुरा का फटाफट वीडियो बना डालना सिर्फ तुम्हारा काम ही हो सकता था। ये जानने के बाद मेरा शक दूर हो गया। सारे तथ्य अपने आप आपस में जुड़ने लगे और सबसे पहला तथ्य यही था कि तुम बगैर काल कराल की जानकारी में आए समय इच्छा शक्ति को प्राप्त कर चुके थे। तेरा दिमाग तेरे समय की तुलना में काफ़ी विकसित है। तू उस सच को समझ गया जिसको काल कराल भी नहीं समझ पाया।
काल कराल का सहयोगी, उसका दोस्त, उसकी साइड किक सुनते सुनते मेरे कान पक गए थे। काल कराल ने मेरा वजूद ही खत्म कर दिया था। उस वजूद को वापस पाने का सिर्फ़ एक ही तरीका था, काल कराल को खत्म कर देना। पर पहाड़ को काटने के लिए बड़ी ताकत और दुनिया की सबसे बड़ी योजना चाहिए होती है और इस दुनिया की सबसे बड़ी चीज़ थी ऊर्जा और उस ऊर्जा को देने वाले पिंक क्रिस्टल्स, क्राइम किंग धुरा और काल कराल की दुश्मनी जग ज़ाहिर थी। इसीलिए मैंने बगैर उसको अपना रूप दिखाए उसकी मदद की, क्रिस्टल्स को चुराने में भी और भागने में भी। मेरा एकमात्र उद्देश्य काल कराल को इस समय काल से दूर करना था, पर सिर्फ़ इतना ही कारण काल कराल को धुरा के पीछे भेजने के लिए काफ़ी नहीं था। इसीलिए मुझे इस मामले को व्यक्तिगत बनाना पड़ा। न चाहते हुए भी उसकी मंगेतर की जान लेनी पड़ी और इसका ठीकरा धुरा के सिर फोड़ना पड़ा। और जब एक बार दोनों दूसरे समय काल में पहुँच गए तो मैंने यहाँ पर अपना काम शुरू कर दिया। अब मेरे पास वह शक्ति है जिसके सामने काल कराल भी नहीं ठहर सकता। तुमने दिमाग तो अच्छा लगाया, पर पूरा नहीं लगाया। पावर स्टेशन में तुम्हारा गायब हो जाना संदेहास्पद था। अब जब तक काल कराल वापस नहीं आ जाता, तब तक तुम यहाँ से एक कदम भी बाहर नहीं निकालोगे। और जिस तरह से क्रिस्टल्स गायब हुए, वह तरीका कोई समय धारा में चल सकने वाला ही अपना सकता था। अब जब तक काल कराल वापस नहीं आ जाता, तब तक तुम यहाँ से एक कदम भी बाहर नहीं निकालोगे। समय धारा में चल सकने को रोकने की क्षमता तुझ में नहीं है नागराज। आह! अब मुझे समझ में आ रहा है कि तू ज़िंदगी भर साइड किक ही क्यों बना रहा। तेरी अकल उस योग्य ही है। यहाँ पर तू समय शक्ति का प्रयोग नहीं कर सकता। यहाँ पर तेरे सामने सिर्फ़ मैं हूँ और तूने मेरे भूतकाल में जाने की कोशिश की तो तो खुद बखुद काल कराल तक पहुँच जाएगा। इससे ये ऊर्जा वापस लेनी बहुत ज़रूरी है धुरा, वरना हम अपने भूतकाल को खुद ही तबाह कर लेंगे और ना जाने इसका हमारे समय काल पर क्या असर पड़ेगा। मेरे अनुमान से तो वह समय काल कभी आएगा ही नहीं और ऐसा होने से सिर्फ़ तुम ही इसको रोक सकते हो। इसके भूतकाल में जाकर इसको ये ऊर्जा हासिल करने से ही रोक दो। मैं ऐसा नहीं कर सकता। उस भूतकाल का प्रयोग मैं कर चुका हूँ। उस समय मैं वापस जाने की चेष्टा की तो मैं फिर से तक्षक नगर ही पहुंचूँगा।
कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। वह शक्ति नागपाशा के शरीर में है और हमारे सर्पों ने ये पूरी ज़मीन खोद दी है। पागल हो गए हैं ये सब। इन दोनों बातों में तो कोई संबंध ही नहीं है। तीन तक गिनो। हा हा हा, तूने अपनी बची ज़िंदगी का हिसाब खुद ही लगा लिया। ले, बोलता हूँ। एक, दो, तीन। अरे अरे अरे, हम सभी ज़मीन के नीचे आ गिरे हैं। अब यहाँ से हम तो बाहर निकल जाएँगे, पर तू नहीं निकल पाएगा नागपाशा। मैंने ऐसा कौन सा पाप किया है? तेरे शरीर में वह पिंक ऊर्जा है जो बिजली गिरने से पैदा हुई है और भूमि हर तरह की ऊर्जा को सोखने की शक्ति रखती है। अब जब तक तू एनर्जी को नहीं छोड़ेगा, तब तक धरती तुझे खी, नीचे खींचती रहेगी, क्योंकि वह ऊर्जा तेरे शरीर के अंदर है। ये सच है, इससे पहले कि ये मिट्टी मेरा दम घोट दे, इसको त्याग देने में ही मेरी भलाई है। उफ, बाल बाल बचा। अगर वो गुलाबी ऊर्जा ना छोड़ता तो मेरा दम घुट जाता। तो क्या होता मूर्खाधिपति, तू बार बार भूल क्यों जाता है कि तू अमर है? अमर को भी डर लगता है गुरुदेव, दम घुटता है तो आऊ लगता है। तूने बना बनाया खेल बिगाड़ दिया। अब मैं सबसे पहले ऐसा जहर बनाऊँगा जो तुझे मार सके। आप नागराज की तरफ़ हो गए हैं गुरुदेव। चुप। अब तुम दोनों मुझे धन्यवाद बाद में देना, पहले ये बताओ। अरे वे दोनों तो मलबे से बाहर आए ही नहीं, लगता है चले गए। कार्य पूरा होते ही समय धारा का प्रवाह भी अपना रुख बदल रहा था, पर यहाँ पर एक अवरोध अभी अटका हुआ ही था। बहुत हो गया नागराज, तूने मरने के लिए जितना लंबा सफर तय किया है उतना तो मानव इतिहास में किसी ने नहीं किया होगा। वैसे तो तुझे मात देना मुश्किल है, पर तू स्वाभाविक तौर पर इस युग का नहीं है। जरूर तुझे काल कराल ने अपनी शक्ति दी होगी। बस तुझे थोड़ा सा समय धारा में धक्का देना पड़ेगा और तू वापस वहीं पहुँच जाएगा जहाँ से तू आया है। हा हा हा, अब इस दुनिया की पूरी एनर्जी मेरी मुट्ठी में है और ये दुनिया भी, और तू मेरी मुट्ठी में। मैंने आते आते तेरी स्वीकारोक्ति सुन ली है। तू हत्यारा भी है और गद्दार भी। मुझे माफ कर दो। धोखे के लिए तो मैं तुझे माफ कर दूँगा क्योंकि वह व्यक्तिगत मामला है, पर हत्या और लूट का जवाब तो तुझे देना ही होगा।
वह तो भला हो नागराज का, जिसको मैंने अनजाने में ही शिशु रूप में अपनी समय शक्ति दी थी, पर उस शक्ति ने काम नागराज के वर्तमान रूप पर किया और उसको यहाँ भविष्य में भेज दिया, वरना मेरी आंखों पर तो तेरी मित्रता का पर्दा पड़ा ही रहता। अरे नागराज, तुम कहाँ से? पता नहीं, मैं कुछ ठीक से याद नहीं कर पा रहा हूँ। बस ऐसा लग रहा है जैसे कि मैं कोई अजीब अजीबोगरीब सपना देख रहा था। पर यह कौन सी जगह है और ये ढांचा कैसे टूटा? इसे ढांचा नहीं, गुरुदेव का सपना समझो या फिर नागपासा का कॉन्फिडेंस। पाँच मिनट पहले तक यह जगह गुरुदेव की लैब और नागपासा का अड्डा थी और यहाँ पर काल कराल और धुरा भी थे। खैर, ये सब तो हम तुमको बताएंगे ही, पहले तुम याद करो कि तुम कहाँ गायब हो गए थे। हूँ, याद तो आ रहा है। क्या यही कि मैं कुछ भूल रहा हूँ? समाप्त। चलिए दोस्तों, इस विशेषांक में इतना ही। ये कॉमिक्स आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कॉमिक्स की अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ताकि चैनल पर आने वाली कॉमिक्स की अपडेट आपको समय पर मिलती रहे। मिलते हैं फिर किसी अन्य धमाकेदार कॉमिक्स में, तब तक के लिए धन्यवाद। जीवन का सबसे बड़ा सच है कि बीता हुआ समय कभी लौट के नहीं आता, लेकिन यह भी उतना ही बड़ा सच है कि कालचक्र सदैव इतिहास को दोहराता है। आज कालचक्र ने फिर दोहराया है खुद को, लौट आया है जुपिटर सर्कस और खतरे में पड़ गया है ध्रुव का अस्तित्व, क्योंकि ध्रुव की जिंदगी से जुड़ा हर शख्स यही कह रहा है कि वो कभी सुपर कमांडो ध्रुव था ही नहीं, वो तो है शो स्टॉपर। शो स्टॉपर ध्रुव का वक्त और दिलों को थाम देने वाला विशेषांक, जो कि चैनल पर जल्दी ही अपलोड किया जाएगा, मिस मत कीजिएगा। धन्यवाद।